Hello friends, welcome back to prepare4naukari। दोस्तों, HAL that is a Hindustan Aeronautics Limited में इंजीनियर के पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई है। तो नॉन गेट है, यानी कि विदाउट गेट है। तो इसमें जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है, आई होप आप सब जो है फॉर्म भरेंगे और आप इस जॉब का तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर मैं डिस्कस करने वाला हूँ क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, तो फुल डिटेल में आपको मिल जाएगी, किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो भी मैं बताऊँगा। तो आपको वीडियो को ध्यान से देखना है और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस रखिए, क्योंकि आपको कोई भी अपडेट जाती है तो आप मिस ना कर पाएँ। और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर pdf आपको मिल जाती है। तो देखिए, इसका एग्जामिनेशन डेट मैं एक बार फिर दिखाऊंगा। तो सबसे पहले जान लीजिए कि selection process all India based online selection test होगा, तो विदाउट गेट होने वाला है। सबसे पहला क्लियरेशन आपको यही होने वाला है कि ऑनलाइन टेस्ट जिस तरह से देते हैं कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, वही आपका यहाँ पर होने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल क्राइटेरिया के लिए होंगे ऑनलाइन टेस्ट में बुलाया जाएगा। तो यहाँ पर अपने एक्सपेंस के आधार पर जाएंगे तो डेट, टाइम और वेन्यू आपको बता दिया जाएगा। तो कैंडिडेट जो has to download their admit card, आप डाउनलोड करेंगे तो इसको देखिए, admit card will not be sent by either mail और पोस्ट, तो आपको उसके वेबसाइट से ही डाउनलोड करना होगा। तो देखिए, online test will be held at cities as indicated in the online application form भरेंगे तो आपको जो भी सेंटर होगा वो आपको शो हो जाएगा, तो वहीं पर आपको होगा। तो उसमें से तीन सिटी आपको चूज करना है प्रेफरेंस वाइज, और उसी सिटी में से आपको मिलेगा। उसके बाद कोई भी आप चेंज नहीं कर सकते हैं कोई भी सर्कमस्टांसेस में। तो लेकिन HAL आपको उसको राइट रहता है कि वो चेंज कर सकता है। तो इसका हो गया कि किस तरह से एग्जामिनेशन होने वाला है। अब देखिए, तो कैंडिडेट जो यहाँ पर टेस्ट में जाएंगे उनको एक अपना आईडी लेकर जाना होगा। तो देखिए, अब बात करते हैं हम टेस्ट पे। तो टेस्ट होगा वो टू एंड हाफ आवर ड्यूरेशन का होगा, यानी कि 150 मिनट का होगा। इसको आप लोगों को ध्यान रखना है, 150 मिनट का होगा टेस्ट, जिसमें कि थ्री पार्ट्स होंगे, तीन पार्ट्स होंगे, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो तीन पार्ट्स में होंगे और जिसमें कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, जिसमें कि पार्ट फर्स्ट में क्या होंगे तो 20 एमसीक्यू का General Awareness का सेक्शन होगा। तो देखिए, General Awareness का सेक्शन आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा, इसलिए मैं दोस्तों बार-बार बोल रहा हूँ कि आप General Awareness की तैयारी अगर करना चाहते हैं HAL का, तो आपको prepare4naukari ऑफिशियल जो है इसको ज्वाइन कर लीजिए, यानी कि सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको General Awareness का एकदम तैयारी करवाया जाएगा। तो General Awareness के 20 क्वेश्चन के लिए इस चैनल आपके लिए महत्वपूर्ण योगदान करेगा अभी। तो General Awareness पार्ट फर्स्ट में होगा, पार्ट सेकंड में होगा 40 एमसीक्यू, जिसमें कि आपको इंग्लिश पूछे जाएंगे और Reasoning पूछे जाएंगे। तो देखिए, मैथ का यहाँ पर कोई भी जिक्र नहीं किया गया है। Reasoning और सिर्फ इंग्लिश और जीके, ये तीन आपका नॉन टेक का सेक्शन आने वाला है, जिसमें कि 40 क्वेश्चन इंग्लिश और Reasoning का होगा पार्ट सेकंड में। तो टोटल कुल मिलाकर क्वेश्चन होंगे 60। उसके बाद 100 क्वेश्चन आपको मिलेगा जो भी आपके इंजीनियरिंग डिसिप्लिन है, Mechanical के हैं तो Mechanical का। तो इस तरह से आपको 100 क्वेश्चन जो है मिलने वाला है। तो पार्ट थर्ड में 100 एमसीक्यू होंगे जो डिसिप्लिन होंगे, और टेस्ट जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में से होगा। तो उसमें से कोई भी एक लैंग्वेज में आप देंगे।
तो वो आपको अप्लाइंग जो पोस्ट करेंगे उसी समय आपसे मांग लिया जाएगा कि आप टेस्ट हिंदी में देंगे या इंग्लिश में देंगे, तो उसको आपको ध्यान से चूज करना है कि आप पता चले हिंदी चूज कर लिए, एग्जामिनेशन आपको हिंदी में ही आएगा और उस समय आपको दिक्कतें आएगी। तो फॉर्म भरते समय सावधानी बरतिएगा कि जो भी लैंग्वेज आप चूज करेंगे वो उसी में आपको टेस्ट देने के लिए दिया जाएगा। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि टोटल 160 क्वेश्चन होंगे। पार्ट फर्स्ट में 20 को क्वेश्चन General Awareness के, पार्ट सेकंड में आपको 40 क्वेश्चन होंगे Reasoning और इंग्लिश के, और पार्ट थर्ड में आपको रिलेटिव डिसिप्लिन के 100 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। उसके बाद देखिए जो ऑनलाइन टेस्ट होगा उसके मार्क के आधार पे जो 5 गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, जो जितने भी वैकेंसीज होंगे रेस्पेक्टिव कैटेगरीज में, तो उसमें आपको 5 गुना इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। तो इंटरव्यू के लिए, और इसमें देखिए इंटरव्यू के लिए जब बुलाया जाएगा तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि 85% यहाँ पर वेटेज होगा, वो होगा रिटन टेस्ट का। 85% वेटेज होगा रिटन टेस्ट का, इसका ध्यान रखना है। और 15% इंटरव्यू का होगा, यानी कि आप रिटन टेस्ट में जितना मार्क्स लाते हैं उतना आपको बेनिफिट जो है देखने को मिलेगा। और इस टेस्ट में कोई भी यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, तो निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसका भी आप लोगों को ध्यान रखना है दोस्तों। आप देखिए आपको सवाल आएगा कि ये तो एडवर्टाइजमेंट में लिखा हुआ था, वो मैंने आपको बता दिया कि किस तरह से टेस्ट होने वाला है। तो ध्यान रखना है 150 मिनट, 160 क्वेश्चन, 3 पार्ट्स, 100 आपको Mechanical पे पूरा फोकस रखना है। और 85% वेटेज होगा रिटन टेस्ट का, 15% आपको इंटरव्यू का। अब क्वेश्चन किस तरह से आएंगे, तो देखिए क्वेश्चन आपको इतना एग्जाम देते आ रहे हैं, S S C J E, Coal India का एग्जामिनेशन दिया होगा, वाइजैग स्टील का थोड़ा सा डिफरेंट पेपर था। अपने सभी पेपर मैं यहाँ पर एक एक करके शेयर करूँगा। तो आप देखिए लेवल आपको उसी तरह से रहने वाला है। syllabus अभी कुछ भी नहीं दिया गया ऑफिशियल वेबसाइट पे, अगर आएगा तो अपडेट कर दिया जाएगा, अदरवाइज आप तैयारी कर सकते हैं। इंग्लिश का जिस तरह से क्वेश्चन आते हैं जितने भी पीएसयू का एग्जाम होते हैं उसमें, तो पीएसयू का पेपर यहाँ पर आपको शेयर कर दिया जाएगा, उससे देखकर आप इंग्लिश का, उसके बाद General Awareness का तो मैं यहाँ पर चैनल पे करवाने वाला हूँ, तो उसके लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Reasoning आपको उसी तरह से तैयार करना है, Mechanical भी आपको देखिए गेट लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि अगर एक मिनट एक क्वेश्चन को मिलते हैं, चाहे उससे कम मिलते हैं, तो आपको गेट लेवल का क्वेश्चन नहीं आएगा। हाँ, ईएससी का जो कुछ क्वेश्चन होते हैं, कुछ इसमें देखिए न्यूमेरिकल्स भी आएंगे, लेकिन न्यूमेरिकल का वेटेज बहुत ही कम रहेगा। आपको इसमें ध्यान रखना है, आपको हर एक सब्जेक्ट को प्रिपेयर करना है। जिस तरह से आपको Mechanical का मैं अगर यहाँ पर पर्सनली अगर बात करना चाहूँ तो जैसे जो सब्जेक्ट होते हैं जैसे engineering mechanics, SOM, TOM, design, thermal, application, उसके पार्ट्स, प्रोडक्शन का पार्ट्स होते हैं, इंडस्ट्रियल इंजीनियरिंग, तो सभी कुछ आपको एक एक करके तैयार करना होगा। अब बोलेंगे कि इतने कम दिनों में कैसे तैयारी हो जाएगा, तो आपको देखिए एक दो महीने की चीज़ नहीं है कि Mechanical आप तैयारी कर सकते हैं। हाँ, क्वेश्चन इसके प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन आपको तैयारी अगर करना है तो अच्छे से आपको देखिए एक एग्ज़ाम को लेकर नहीं चल सकते हैं, आपको हर एक एग्ज़ाम का तैयारी करना पड़ेगा और एक दो महीने में तैयारी आपको सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस से हो सकता है। तो अदरवाइज़ कम से कम छः महीने तो चाहिए ही कोई भी एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। तो अगर आप पहले से तैयारी कर रहे हैं तो इसमें आपका सफलता निश्चित रूप से होगा और जो अभी से तैयारी करना चाहते हैं उनको भी यहाँ पर सफलता मिल सकती है, लेकिन उनको मेहनत दुगनी करनी होगी। तो अगर आप मेहनत दुगनी करने के लिए तैयार हैं तो आपके लिए ये जॉब बेहतरीन होगा और आप सफलता निश्चित रूप से ले सकते हैं। सो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। देखिए, आप लोग अगर चाहेंगे तो यहाँ पर आपको पूरा गाइडेंस इस चैनल पे मिलेगा। तो दोस्तों प्लीज़ हाथ जोड़कर मैं विनती करता हूँ कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पुराने चैनल पे साठ हज़ार सब्सक्राइबर थे और आप लोग टेलीग्राम पे भी ऑलरेडी आठ हज़ार मेंबर जुड़े हुए हैं, लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। मैं फिर से बोलना चाहूँगा कि इस चैनल पे आपको हर वही चीज़ मिलेगी जो स्टडी फॉर नौकरी चैनल पे मिला करती थी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस रखिए। मैं कोशिश करूँगा कि हर चीज़ प्रोवाइड करवाऊँ आप लोगों के लिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में। सो थैंक you guys, इस वीडियो में इतना ही।